Hello friends, मैं जीडीएस से Dr. Rohit Sharma. हम बात कर रहे थे infection control की और अभी तक हम देख चुके हैं कि infection control क्यों जरूरी है, NABH की क्या गाइडलाइंस हैं, हमारे और हमारे staff के लिए कौन से इम्यूनाइजेशन की ज़रूरत है, हम पीपीई कैसे वियर करेंगे और उनके क्या इंपॉर्टेंस है। इस video के अंदर हम बात करते हैं रेस्पिरेटरी एटिकेट्स की और शार्प इंस्ट्रूमेंट्स को कैसे हैंडल करा जाए। रेस्पिरेटरी एटिकेट्स की बहुत इंपॉर्टेंस है। कोरोना वायरस के इंसिडेंट के बाद तो इस बात को कोई भी डिनाई नहीं कर सकता है। कोई भी रेस्पिरेटरी डिजीज बहुत जल्दी स्प्रेड करती है और इस बात के इंसिडेंट आपने अपने आंखों से भी देख रखे होंगे कि अगर मान लीजिए किसी क्लिनिक के अंदर एक आदमी को जुकाम या खांसी हो जाती है तो बहुत जल्दी दूसरे लोगों को भी कॉमन कोल्ड हो जाएगा। सो, सिर्फ एक पेशेंट जो कि टीबी या कोरोना जैसी भयंकर बीमारी है वो हम सबको भी बीमार करने के लिए सक्षम है। और रेस्पिरेटरी डिजीज को रोकने के लिए, इन्फेक्शन को कंट्रोल करने के लिए आपका staff का एजुकेटेड होना बहुत जरूरी है। आपका फ्रंट डेस्क का staff ही इतना एजुकेटेड होना चाहिए कि वो ऐसे पेशेंट को पहले से ही डिटेक्ट कर ले और नेसेसरी प्रिकॉशंस को ले सके। तो कुछ ऐसी ही प्रिकॉशंस या गाइडलाइंस या टिप्स आप मान लीजिए जो मैं आपके लिए लेके आया हूं और अपने क्लिनिक के अंदर आप अपना सकते हैं। आपके वेटिंग एरिया में साइन बोर्ड होना चाहिए कि अगर किसी पेशेंट को कफ है तो वो मास्क मांग सकता है। वेटिंग एरिया में मास्क एंड टिश्यू पेपर देने के लिए अवेलेबल होने चाहिए और इन चीजों को डिस्पोज करने का भी डस्टबिन आपकी वेटिंग लॉबी के अंदर ही होना चाहिए। वैसे तो हर पेशेंट को हैंड सैनिटाइजर ऑफर होना चाहिए, लेकिन इन पेशेंट को तो खासकर। आप अपने क्लिनिक को हो सके तो इस तरह से डिजाइन करें कि वो प्रॉपर वेंटिलेटेड हो। अगर कोई suspicious patient का काम करते हो तो उस ऑपरेटरी में कम से कम एक घंटे दोबारा से पेशेंट ना करें। आप और आपका assistant मास्क का यूज हर पेशेंट में जरूर करें। अगर आपके ऑफिस में कोई टीबी पेशेंट है तो आप कुछ इस तरह की गाइडलाइंस को फॉलो कर सकते हैं। Postpone treatment if possible till 4 months of active medication. Limit use of ultrasonic handpiece and high speed handpiece जो एरोसॉल बना सकते हो। हाई वॉल्यूम सक्शन 100% मैंडेटरी है। If possible use rubber dam. Maintain proper hand hygiene and wear all PPE. Use respirator like N95. If proper ventilation not possible, open your doors to dilute contamination. Regular fumigation and use of antibacterial spray are necessary.
And use barrier technique. Respiratory etiquettes के बाद अब हम देखते हैं Dental Clinic के अंदर मोस्ट कॉमन गलती कौन सी चीजों से होती है। और आपने बिल्कुल सही समझा है कि शार्प इंस्ट्रूमेंट से कट लगना, चुभना, यही Dental Clinic के अंदर बहुत कॉमनली देखा जाता है। शार्प इंस्ट्रूमेंट से सिर्फ मेरा मतलब नीडल से नहीं है, शार्प इंस्ट्रूमेंट से हर वो इंस्ट्रूमेंट है जो आपकी स्किन को पेनिट्रेट कर सकता है, जैसे BP blade, sutures, curette, burs, endodontic files, anything. अगर कोई मेरे जैसा केयरलेस है तो मेरे को लगता है कि उसको भी इनमें से सारी चीजें एक एक बार तो इंजुरी दे चुकी होंगी। अगर इस तरह की सारी चीज मेरे को एक एक बार तो चोट पहुंचा चुकी हैं और फिर भी मैं आपके सामने ये वीडियो प्रेजेंटेशन दे रहा हूं, तो ये मेरे लिए कोई गर्व की बात नहीं है। मैं सिर्फ आप लकी कह सकते हो कि अभी तक मेरे को कोई मेजर दिक्कत नहीं हुई, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे सावधान नहीं होना चाहिए और मुझे उन घटनाओं को मिनिमाइज नहीं करना चाहिए। सो, चलिए देखते हैं कि शार्प इंस्ट्रूमेंट को किस तरीके से हैंडल करा जाए ताकि इस तरीके की घटनाएं ना हो। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है एजुकेशन। आपके assistant को पता होना चाहिए कौन सी चीज शार्प है और वो क्या प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। सेफ नीडल प्रैक्टिस की बात हम अपनी प्रीवियस वीडियो में ही कर चुके हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वंस एक बार procedure ओवर हो जाए तो हम यूज्ड इंस्ट्रूमेंट को क्लीनिंग एरिया में ले जाते हैं। फिर हैवी ड्यूटी ग्लव्स को वियर करना है। यहां पर सबसे पहले इंस्ट्रूमेंट हमें सेग्रीगेट करने हैं, sharp instrument and non sharp. सबसे पहले लेते हैं बीपी हैंडल। याद रहे शार्प हैंड्स को आपने बेयर हैंड से बिल्कुल टच नहीं करना है। मार्केट में बीपी ब्लेड रिमूवर भी आते हैं, पर हम ब्लेड सूचर फोर्सेप्स से रिमूव करेंगे। Discard the blade in the sharp rigid container. Next thing, we should look for sharp instrument like explorer and curettes. Her sharp instrument को एक बार में एक ही होल्ड करो और उसको ब्रश से क्लीन कर दो। शार्प इंस्ट्रूमेंट को कभी भी अपने बेयर हैंड से क्लीन नहीं करना है। Small sharp like orthodontic wire, bent और एंडोडोंटिक फाइल को रिजिड कंटेनर में थ्रो कर दो। And lastly bur and files को हर फाइल को अलग से क्लीन करके बॉक्स में डाल दो और बाद में अल्ट्रासोनिक में भेज दो। अब इन सारे इंस्ट्रूमेंट को आपने कैसे स्टरलाइज करना है वो हम आगे की वीडियो के अंदर देखेंगे। जिस कंटेनर के अंदर आपने ये अपनी नीडल शार्प इंस्ट्रूमेंट्स फेंके हैं वो रिजिड होना चाहिए, वो पंचर रेजिस्टेंट होना चाहिए, उसके अंदर से शार्प इंस्ट्रूमेंट बाहर पोक नहीं होने चाहिए। आप इस तरह के बॉक्स अपने बायोमेडिकल वेस्ट वाले से खरीद सकते हैं।
इन बॉक्स का कलर ज्यादातर रेड होता है और कभी-कभार ब्लू भी देखने को आपको मिलेगा। जब ये बॉक्स भर जाता है तो हम उसको बायोमेडिकल वेस्ट वाले को दे देते हैं ताकि वो इसको प्रॉपरली डिस्पोज कर सके। इस video में दोस्तों बस इतना ही। अपनी नेक्स्ट video के अंदर हम देखेंगे एनवायरमेंटल infection control, कैसे आप एयर एंड वाटर की क्वालिटी को मॉनिटर कर सकते हैं और उसको अच्छा रख सकते हैं। Thank you for watching. Please subscribe our channel for watching other useful videos. Thank you.